एक तरफ हमास तो दूसरी तरफ लिबनान का तंकी संगठन हिजबुला इसराइल के लिए सिर्दर्द बना हुआ है गाजा में इसराइली हमलों के जवाब में हिजबुला बार बार इसराइल पर हमले कर रहा है ताकि इसराइली फौज का ध्यान गाजा से हट कर हिजबुला पर आ जाए जिसकी वज़ा से अभी तक इसराइली सेना दो मोर्चों पर लड़ रही थी लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इसराइल हमास युद का दाइरा अब तीसरे फ्रंट तक पहुँच गया है दरसल इराक के विद्रोही समू ने इसराइल के इंटरनेशनल एयरपोर्ट बैन गुरियोन पर बड़ा ड्रोन हमला किया है इराकी विद्रोही समू का कहना है कि उसके लड़ाकों ने 11 मार्च 2014 को बैन गुरियोन एयरपोर्ट पर काफी भीतर ड्रोन अटेक किया है और इस हमले का एक वीडियो भी जारी किया है दरसल इराग के विद्रोही गुड़ द्वारा जारी किये गए वीडियो में दिख रहा है कि एक ड्रोन एक रॉकेट को छोड़ता है जो अपने टै टार्गेट के उपर जा गिरता है इराग के प्रतिरोधी सुमू ने इसको लेकर एक बयान भी जारी किया है जिसमें उसने कहा कि इसराइली हवाईयटे को निशाना बना कर उसने पुष्टी की है कि हम कबजे का सामना करने और गाजा में हमारे लोगों का समर्थन करने के लिए ऑपरेशन के दूसरे चरण के पूरा होने और जवाब में दुष्मन के गढ़ में हमला करना जारी रखेंगे इसराइल निहत्ते फिलिस्तीनियों का नरसंगार कर रहा है हाला कि इराकी प्रतिरोधी गुट का ये पहला हमला नहीं है बलकि इससे पहले भी 6 मार्च 2024 को इसराइल के हाइफा एरपोर्ट पर एक ड्रोन हमला किया था उस वक्त इस गुट ने दावा किया था कि उसके ड्रोन ने इसराइली एरपोर्ट के पावर स्टेशन को निशाना बनाया है और इस हमले से पहले जनवरी 2024 में भी इस गुट ने हाइफा बंदरगा के एक केमिकल कार खाने पर ड्रोन हमला किया था और इसी गुट ने सीरिया के भीतर अमेरिका के एक सेन ने अड्डे पर भी हमला किया था इसके अलावा जॉर्डन के बॉर्डर पर अमेरिकी सेनिकों पर हुए हमले की जिम्मेदारी भी इसी गुट ने ली थी जिसमें अमेरिका के तीन सेनिक मारे गए था